नमस्कार साथियों, मेरा नाम है गंगाराम और आज मैं आपको बताऊंगा रत्न में रेशा, रत्न में नेचुरल इंक्लूजन और टूटे हुए रत्न में क्या फ़र्क है। कुछ रत्नों को जब अंदर से देखते हैं, ट्रांसपेरेंस रत्नों को झांक करके उनके अंदर देखते हैं, उनमें तरेड जैसी यानी कि जैसे टूटा हुआ होता है, इस प्रकार का कुछ दिखाई पड़ता है। साथियों, व्यापारी बड़ी चालाकी से आपको बता देते हैं कि this is natural inclusion, यह इसमें नेचुरल रेशा है, पत्थर की नसें हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं, बाहर से या अंदर से टूटा हुआ रत्न यदि आप पहनते हैं तो वह रत्न खंडित रत्न की श्रेणी में आ जाता है और खंडित रत्न धारण करने से व्यक्ति के जीवन में बड़ी बड़ी दुर्घटना, खासकर एक्सीडेंट होने का या कोई ऑपरेशन होने का भय बना रहता है। रत्न के अंदर ही नहीं बल्कि रत्न के ऊपरी सतह पर भी, ये देखिए आप, छोटे छोटे माइनर पॉइंट में इंक्लूजन होते हैं। वह कहीं ना कहीं से उसमें आप ऐसे करके न, आप उसमें ऐसे करके नखून चलाएंगे तो आपका नखून उसमें कहीं ना कहीं अटकेगा। तो रत्न में सुई की नोक जैसे बारीक बारीक जो खड्डे होते हैं, तो ऐसा रत्न भी खंडित रत्न की श्रेणी में आ जाता है। लेकिन रत्न की चमक में, लाइटों की चमक में या आम आदमी को बहुत सारी जानकारी इसके विषय में नहीं होती, तो आगे से, पीछे से, दाएं से, बाएं से कहीं ना कहीं नाखून चलाकर देखने पर बाद में पता चलता है कि आपका रत्न तो खंडित था। तो रत्न में नेचुरल इंक्लूजन और खंडित रत्न यानी कि टूटा हुआ रत्न, इन दोनों में कैसे फ़र्क आप कर सकते हैं, इस बारे में हम बात करेंगे। लेकिन इससे पहले मैं बात को आगे बढ़ाऊं, मैं आपको बता दूं, यदि आप ज्योतिष के द्वारा अपनी समस्त प्रकार की समस्याओं का समाधान चाहते हैं या आप अच्छी श्रेणी के राशि रत्न खरीदना चाहते हैं, साथियों आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। मेरा फ़ोन नंबर, मेरा व्हाट्सएप नंबर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो चलिए विषय में आगे बढ़ते हैं। जब आप किसी भी रत्न को बहुत नज़दीकी से देखोगे, उसके अंदर झांक करके देखोगे, तो जो बाल के सोवे हिस्से जैसी पतले पतली रेखाएं आपको दिखाई पड़ेंगी, उसे बोलते हैं नेचुरल इंक्लूजन। इस विषय को दोबारा से आप समझने का प्रयास कीजिए। ट्रांसपेरेंसी stone के अंदर झांकने पर एक बाल के दसवें हिस्से जैसे रेशे आपको दिखाई पड़ेंगे, तो नेचुरल इंक्लूजन है, वह हो सकते हैं, रत्न में होने चाहिए। लेकिन यदि आपको एक कोने से दूसरे कोने तक कोई बड़ी लाइन दिखाई पड़ती है तो वह रत्न चटका हुआ है, वह रत्न अंदर से टूटा हुआ है, किसी भी कारण से, कटिंग के टाइम में, पॉलिश के टाइम में, किसी के हाथ से छूट गया जैसे करके, तो टूटे हुए रत्न में बड़ी लाइन बड़ी आसानी से आपकी अंतरात्मा, आपकी सिक्स सेंस आपको बता देगी यह नेचुरल इंक्लूजन है या रेशा है। रेशे बहुत पतले और बहुत बारीक होते हैं, ना के बराबर होते हैं।
नंगी आंखों से देखने पर बहुत कम महसूस होते हैं और जो टूटा हुआ चटका हुआ रत्न होता है उसमें लंबी लाइन टूटा हुआ स्पष्ट दिखाई पड़ता है, लाइन अंदर दिखाई पड़ती है। तो सबसे पहले इसको जज करें। उसके बाद में साथियों, यदि आपके stone में ऐसे करके उंगली चलाएं आप उसमें और आपको नंगी आंख से नहीं दिखाई पड़ रहा, लेकिन आपके stone में कहीं पर भी ये नाखून लगता है ऐसे चलाने पर, तो आपका रत्न खंडित है। चाहे उसमें एक सुई की नोक जितना भी कहीं से टूटा हुआ है तो वह रत्न मेरे हिसाब से खंडित श्रेणी में आएगा और वह रत्न आपको नहीं धारण करना चाहिए। यदि आप अपनी गाढ़ी कमाई के दो पैसे खर्च करके पंद्रह हज़ार बीस हज़ार तक व्यक्ति रत्न में खर्च करता है, और जबकि एक मिडिल क्लास वर्कर को बीस हज़ार रुपये कमा करके बचाने में चार से छः महीने भी लग जाते हैं। साथियों, आप जानते हैं पढ़े लिखे जो नौजवान है, रोज़गार की कितनी हालत ख़राब है। पंद्रह पंद्रह हज़ार रुपये महीने की नौकरियां बड़ी मुश्किल से प्राइवेट में आज की तारीख में मिल मिल पाती है। तो मेरा कहने का मतलब यह है कि यदि आप अपनी गाढ़ी कमाई के पैसे रत्न में लगाते हैं तो रत्न की जांच परख करने का आपको संपूर्ण हक है, वह आपका लीगल राइट है। तो साथियों, रत्न खरीदते समय उसमें ऐसे करके नखून चलाएं, बहुत बारीकी से उसको आप ऐसे ऐसे करके लाइटों में देखते रहें। और एक सबसे बेहतर तरीका कि आप जिस रत्न को खरीदें उसको सनलाइट में यानी कि सूर्य की लाइट में अवश्य देखें। वहाँ किसी भी प्रकार का जो खड्डा है, किसी भी प्रकार की चोट चपेट है, वह बहुत स्पष्ट रूप से पता चल जाती है। साथियों, मैं भविष्य में भी रत्नों से संबंधित वीडियोज़ लेकर के आता रहूँगा। मैं कामना करता हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को करें सब्सक्राइब। मिलते रहेंगे ऐसी ही छोटी छोटी पर बेहद शानदार जानकारियों के साथ भविष्य में भी। तब तक के लिए नमस्कार।